नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम mayank_kumar और मेरे चैनल mayank_kumar पर आपका स्वागत है। तो हमारे maths के दो चैप्टर अब कंप्लीट हो चुके हैं। एक मैंने आपको परसेंटेज कंप्लीट करवा दिया, दूसरा मैंने आपको प्रॉफिट एंड लॉस कंप्लीट करवा दिया। अब हम आगे करेंगे एक और नया चैप्टर जो होगा Mixture and Alligation. तो सबसे पहले हम Mixture से स्टार्ट करेंगे, मिश्रण। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, जैसा कि ये कोरोना का काल चल रहा है, आप अपने घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, घर से बाहर बहुत कम निकलिए और अपने घर पर ही रहकर पढ़ाई करिए। CHSL पोस्टपोन हो चुका है लेकिन वो होगा जरूर, तो इस टाइम को आप वेस्ट ना करें, क्योंकि यही वो टाइम है जिस टाइम अपनी तैयारी को आप बेहतर बना सकते हैं। मैंने भी अपनी तैयारी को लास्ट लॉकडाउन में बेहतर बनाया था और CGL मेंस में काफ़ी अच्छा स्कोर किया था। तो इसीलिए कहते हैं जब आपको समय मिल रहा हो तो उसका सदुपयोग करना चाहिए। तो अभी आपको समय मिला है, अगर आपका पेपर CHSL का अभी तक नहीं हुआ है और आने वाले समय में होने वाला है और CGL का भी होगा, तो आपको अपनी तैयारी को और बेहतर बनाने के लिए अपने इस टाइम को पूरा यूजफुल बनाना चाहिए और आपको सही से पढ़ना चाहिए। मैं भी आपको घर पर रहकर पढ़ा रहा हूं और आप भी अपने घर पर रहकर पढ़िए। बस आपको क्या करना है, आपको यूट्यूब खोलना है, मेरी वीडियोस को देखना है और जो मैं सिखा रहा हूं वो आपको सीखना है। तो दोस्तों आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। आज हम करेंगे Mixture की बातें। तो Mixture क्या होता है, मिश्रण क्या होता है? तो मिश्रण होता है, हमारे पास दो बर्तन दिए हुए हैं, ये हमारे पास दो बर्तन हैं, ये ए है, ये बी है। इसमें हमारे पास है 10 लीटर मिल्क और इसमें हमारे पास है 15 लीटर पानी। तो जब हम इन दोनों को मिलाकर एक नया बर्तन सी बनाएंगे तो उसमें 10 लीटर तो मिल्क होगा प्लस 15 लीटर पानी होगा और इसका टोटल हो जाएगा 25 लीटर। तो सीधा सिंपल सा तरीका, जब हम दो या तीन चीजों को मिलाकर एक बना देते हैं तो वो हमारा Mixture हो जाता है। अब Mixture तो ये हो गया, उसके बाद ये 10 लीटर था, ये 15 लीटर था, यानी कि जब इसमें डलेगा तो ये 10 ही ये डलेगा और 15 ही ये डलेगा। तो ये हो गए 2 और 3 के अनुपात में, यानी कि इसमें 2 और 3 के अनुपात में सब्सटेंस मिले हुए हैं। 2 और 3 का अनुपात देखें तो 2 और 3 होते हैं 5, 5 की वैल्यू आपको 25 दी हुई है, आपने अगर 2 की निकाल ली तो 10 आएगी, 3 की निकाल ली तो 15 आएगी। यानी कि इस Mixture में जो दूध और पानी का अनुपात है वो टू इज टू थ्री है। ये मिल्क है और ये वाटर है। तो इस तरीके से आपके Mixture बनते हैं और इन्हीं कुछ इन्हीं तरीके से हमें अपने क्वेश्चन करने हैं। तो ये सीधा सिंपल सा मैंने आपको बेसिक समझा दिया कि हमारा Mixture यानी कि मिश्रण होता क्या है। हमने 10 लीटर दूध मिलाया, 15 लीटर पानी लिया और दोनों को आपस में मिलाकर 25 लीटर का हमने एक Mixture बना दिया और ये एक बर्तन में हो गए। और इस Mixture में जो दूध और पानी का अनुपात होगा वो टू इज टू थ्री में होगा। अब बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, अगर हम इसमें से अगर पांच लीटर भी निकालते हैं तो क्या वो पांच लीटर दूध निकलेगा, क्या वो पांच लीटर पानी निकलेगा? नहीं, उसमें जो निकलेगा वो दो तो दूध निकलेगा और तीन पानी निकलेगा, क्योंकि ये दो और तीन के अनुपात में है। तो यहां से अगर हम पांच लीटर निकालना चाहें तो यहां से दो लीटर तो निकलेगा हमारा दूध और यहां से तीन लीटर हमारा निकलेगा पानी। तो उसके बाद भी जब इनको काटेंगे तो चार से दो बार जाएगा और चार से तीन बार जाएगा और ये फिर से दो टू दो और तीन के अनुपात में आ जाएंगे। तो Mixture में से जब भी हम किसी कितना भी अमाउंट निकालते हैं तो उसी रेशियो में निकलता है जिस रेशियो में डाला जाता है। दो और तीन के अनुपात में हमने इसको डाला और 25 लीटर बना दिया। उसके बाद अगर हम इसमें से निकालते हैं तो ये दो और तीन के अनुपात में ही निकलेगा। दो हमारा दूध निकाला, तीन हमारा पानी निकाला, उसके बाद आठ और बारह बचा और दो और तीन। तो ये हमारी लिखित में बातें हैं, ऐसा नहीं कि ये अलग-अलग ही होंगे क्योंकि Mixture होकर वो एक साथ हो जाएंगे। तो जब हम Mixture में से कुछ निकालेंगे तो वो उसी रेशियो में निकलेगा और बचेगा भी उसी रेशियो में। तो ये सीधी सिंपल सी बात थी Mixture के बारे में और ये बेसिक्स मैंने आपको Mixture के बता दिए। इसके आगे अब हम अपने क्वेश्चंस को शुरू करेंगे। कुछ बातें आप क्वेश्चन करते करते समझ जाएंगे कि Mixture में से कैसे निकाला जाता है, Mixture में से कैसे ऐड किया जाता है कोई भी कंपाउंड, कोई भी सब्सटेंस। तो सीधा सीधा हम जब क्वेश्चंस करेंगे तो आपको बाकी चीजें समझ में आने लगेंगी। तो पहला क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। The ratio of milk and water in a mixture is five is to seven. If 25 litre water is added to the mixture then the ratio becomes five is to eleven. Find the initial quantity of milk. तो सिंपल सा ये क्वेश्चन है, इसमें आपको दिया गया है, आपके पास है मिल्क और पानी का रेशियो। ये मिल्क और पानी का रेशियो आपके पास है फाइव is to seven का। तो इसमें उन्होंने कहा है जब इसमें 25 लीटर पानी मिला दिया जाता है, यानी कि 25 लीटर इसमें पानी मिला दिया गया, 25 लीटर ये रेशियो में है और ये लीटर में दिया गया है, ये ओरिजिनल वैल्यू है। तो उसके बाद हमारा जो रेशियो बन जाता है वो हमारा बन जाता है ratio five is to eleven का। तो हमने इसमें क्या मिलाया, हमने इसमें क्या मिलाया, हमने इसमें मिलाया पानी 25 लीटर। क्या हमने इसमें दूध को छेड़ा? नहीं, दूध हमने नहीं छेड़ा। तो दूध को हमारा उतने ही होना चाहिए जितना वो पहले था, और क्वेश्चन में भी वो इतना दिया गया है, पहले दूध 5 था, अब दूध 5 है। तो इसमें दूध को ना छेड़ा गया और उसके बाद पानी मिलाया गया। पानी पहले 7 था, अब पानी चार, 11 हो गया। तो पानी आपने कितना मिलाया, पानी आपने रेशियो में जो मिलाया था वो मिलाया था आपने 4, यानी कि प्लस का 4। तो प्लस के इस 4 की वैल्यू आपको 25 लीटर दी हुई है क्योंकि आपने मिलाया 25 लीटर पानी। तो जब आप 4 की वैल्यू 25 लीटर है, 4 की वैल्यू आपकी हो गई 25 लीटर और आपने 1 की वैल्यू निकाली तो 25 अपॉन में 4 और ये हो जाएगा आपका 6 पॉइंट का टू फाइव।
तो अब आपकी एक की वैल्यू आ गई 6.25। तो अब आप दूध की वैल्यू निकाल सकते हैं, आप पानी की वैल्यू निकाल सकते हैं, आप बढ़े हुए पानी की वैल्यू निकाल सकते हैं। इस क्वेश्चन में जो पूछा गया है find the initial quantity of milk, इस क्वेश्चन में इनिशियल क्वांटिटी मिल्क की पूछी गई है। मिल्क है फा-, 5, हमें एक की वैल्यू दी हुई है तो हम इसको कर देंगे 5 से मल्टीप्लाई। तो हमने जब इसको 5 से मल्टीप्लाई कर दिया 6.25 को, तो हमारे पास आ जाएगा 31.25। तो ये हमारा इसमें मिल्क हो गया जो इनिशियल क्वांटिटी का दिया हुआ था, इतना हमारे पास मिल्क था। अगर हम इसको करते हैं 7 से मल्टीप्लाई, तो जैसे ही हमने 7 से मल्टीप्लाई किया तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सात पंजे पैंतीस, तीन सात दूनी चौदह और तीन सत्रह, सात छह बयालीस और एक तैतालीस। तो इसमें था पानी कितना था, इसमें पानी था 43.75 और उसमें हमने 25 लीटर और मिला दिया, यानी कि अगर इसमें हम 25 जोड़ते हैं 43.75 प्लस का 25, तो ये हो जाएगा हमारा 86, तो ये हो गया हमारा 68.75। तो अब हमारे पास सारी चीजें आ गई, ये आ गया हमारा 31.25, ये आ गया 43.75। तो जब आप इनको काटेंगे तो ये इसी रेशियो में आएंगे, लेकिन जब हमने इसमें 25 लीटर पानी मिला दिया तो ये आ गया 68.75 और ये हमारा 31.25 है। तो जब आप इन दोनों को काटेंगे तो आपका पाँच इस टू ग्यारह आएगा। तो ये था हमारा Mixture का पहला क्वेश्चन और इस तरीके से आपको क्वेश्चन को करना है। इसमें केवल एक ही छेड़छाड़ की गई थी, वो की गई थी पानी के साथ, तो दूध इसमें समान रखा गया था और ये हमारा पहला क्वेश्चन खत्म हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, the ratio of milk and water in a mixture is three is to seven. If thirty litre water is added to the mixture then the ratio becomes one is to five. Find the initial quantity of milk. इसमें भी आपको मिल्क और वाटर का रेशियो दिया हुआ है, मिल्क और वाटर का रेशियो जो कि आपको दिया गया है थ्री इज टू सेवन। उसके बाद उसमें कहा गया है कि उसमें मिलाया गया 30 लीटर का पानी, तो 30 लीटर इसमें मिला दिया गया पानी, तो हमारा ये रेशियो हो जाता है वन इज टू फाइव का। तो क्या इस क्वेश्चन को हम डायरेक्ट कर सकते हैं? यहाँ पर 7 दिया हुआ, यहाँ पर 5 दिया, कहने को हमारा पानी मिलाया गया लेकिन यहाँ 7 से 5 2 घट गया। तो अब हमें क्या देखना होगा, इसमें जो दूध है दूध में कोई छेड़खानी नहीं की गई थी, तो हमें दूध को यहाँ पर 3 है तो दूध को हमें यहाँ भी 3 बनाना होगा। 3 उसको कैसे बनाएंगे, अब इस हम पूरे रेशियो को करेंगे 3 से मल्टीप्लाई। जब हमने इसको 3 से मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ पर आपका आ जाएगा कितना, यहाँ पर आ गया आपका 3 और यहाँ पर आपका आ गया 15। तो ये आपका थ्री इज टू फिफ्टीन हो गया। अब आपका दूध हो गया बराबर, और यहाँ पर आपका सात से हो गया कितना, पंद्रह, यानी कि प्लस आठ आपका जोड़ा गया है। उस प्लस आठ की जो वैल्यू दी हुई है वो दी गई है तीस लीटर, यानी कि अगर आठ की वैल्यू तीस लीटर है तो हमसे क्या पूछा गया है, find the initial quantity of milk. हमसे मिल्क पूछा गया है, हमें निकालनी है तीन की वैल्यू, यानी कि तीन इंटू थर्टी अपॉन में एट। तो ये किससे चला जाएगा, दो से पंद्रह बार, दो से चार बार, पंद्रह तिया पैंतालीस अपॉन चार, यानी कि एक, एक पॉइंट दो पाँच। तो हमारा आ गया ग्यारह पॉइंट टू फाइव लीटर हमारा इसमें मिल्क था। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन कर रहे हैं। पहले वाले क्वेश्चन में आपको मिल्क का रेशियो समान दिया हुआ था, लेकिन इसमें हमें मिल्क समान बनाना पड़ा, जो कि हमने तीन को मल्टीप्लाई कर दिया तो ये भी तीन हो गया और ये पंद्रह हो गया, और यहाँ भी हमारा मिल्क तीन है, यहाँ भी तीन है। उसके बाद सात से जब ये पंद्रह हुआ तो आठ जोड़ा, आठ की जो वैल्यू है वो तीस लीटर है, हमने तीस लीटर पानी मिलाया था, तो आठ की वैल्यू अगर तीस है तो हमें तीन की निकालनी है, क्योंकि उसने इनिशियल क्वांटिटी ऑफ मिल्क पूछा था, तो तीस की वैल्यू ग्यारह पॉइंट दो पांच लीटर आ गई। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, the ratio of milk and water in a mixture of 78 litre. यहां पर जो हमें Mixture दिया हुआ है वो दिया हुआ है 78 लीटर का, तो इस इज सिक्स इज टू सेवन, यानी छह अनुपात सात में वो अठहत्तर लीटर Mixture है। If 14 liter water is added to the mixture, then find the ratio of milk and water. यानी कि हमारे पास जो पहले Mixture दिया हुआ है वो दिया हुआ है 78 लीटर का, उसमें मिल्क और पानी का अनुपात दिया हुआ है छह और सात, तो छह और सात को जब जोड़ेंगे तो वो आ जाएगा हमारा तेरह, और इस तेरह की जो वैल्यू दी हुई है हमें दी हुई है अठहत्तर, तो एक की वैल्यू हमारे पास हो गई छह। अब हम एक की वैल्यू छः है, छः की वैल्यू निकाल ली तो छः की वैल्यू हो गई छत्तीस, सात की वैल्यू हमने निकाल ली, सात की वैल्यू हो गई हमारे पास बयालीस, यानी कि छत्तीस हमारे पास उसमें मिल्क है और बयालीस हमारे पास उसमें पानी है। हमारे पास ओरिजिनल क्वांटिटी आ गई छत्तीस उसमें मिल्क है और बयालीस उसमें पानी है, जो रेशियो में दिए हुए थे छह और सात। जब आप इनको जोड़ेंगे तो छत्तीस और बयालीस अठहत्तर ही आएंगे। उसके बाद उसमें कहा गया है 14 litre water is added to the mixture. हमारे पास ये पानी है, जब इसमें हम 14 लीटर जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा, चार और दो छः, चार और एक पाँच, छत्तीस। तो अभी हमारा दूध में तो कुछ छेड़खानी करी नहीं है, तो पानी हमने चौदह मिलाया, तो पानी चौदह मिलाने के बाद ये छप्पन हो गया। अब जब हम इसको काटेंगे तो चार से चौदह बार जाएगा, ये चार से नौ बार जाएगा, तो हमारा जो फाइनल Mixture फाइनल जो हमारा आ गया नाइन इज टू फोर्टीन हमारा रेशियो आ गया मिल्क और वाटर का। तो ये इस तरीके से क्वेश्चन आसानी से, बहुत आसानी से ये क्वेश्चन किए जा सकते हैं। आपको अठहत्तर लीटर Mixture दिया हुआ था, छह और सात के अनुपात में दूध और पानी का अनुपात दिया हुआ था। फिर हमने उनकी ओरिजिनल क्वांटिटी निकाल ली कि उसको उस Mixture में दूध कितना है और पानी कितना है। पानी हमने चौदह और जोड़ा तो छप्पन आ गया। फिर हमने उनका फिर से रेशियो निकाल लिया जो कि नाइन इज टू फोर्टीन आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, the ratio of water and milk. इस बार हमें दिया हुआ है वाटर और मिल्क का। In a mixture of 54 liter is four is to five. If 6 liter of water and 12 liter milk is added to the mixture, then find the ratio of milk and water. यानी कि हमारे पास पानी और दूध का अनुपात है चार इज टू पाँच, छह लीटर उसमें पानी मिलाया, बारह लीटर उसमें हमने दूध मिला दिया, तो उसका अब हमें नया रेशियो बताना है। तो नया रेशियो हम कैसे बताएंगे, पहले हमने लिख लिया पानी और दूध का अनुपात कितना दिया गया है। पानी और दूध का अनुपात है चार और पांच का, जिसमें हमारा मिश्रण है चौवन लीटर का। तो चार और पांच कितना हो गया, नौ, नौ की वैल्यू हो गई आपकी चौवन, एक की वैल्यू आपकी हो गई छः। आपने चार की वैल्यू निकाल ली जो कि होगी चौबीस, और आपने पांच की वैल्यू निकाल ली जो कि होगी तीस। तो अब आप इनको जोड़ेंगे तो ये चौवन होंगे, यानी कि हमारा पानी चौबीस है और दूध हमारा तीस है। उसके बाद क्या कहा गया है, उसके बाद कहा गया है छः हमने इसमें कितना मिलाया पानी, यानी कि हमने छः इसमें पानी मिला दिया और बारह इसमें दूध मिला दिया, तो ये कितना हो गया बयालीस, और ये आपका तीस। उसके बाद हमें निकालना है इनका दोनों का फिर से रेशियो, तो छः से ये पांच बार चला जाएगा, छः से ये सात बार चला जाएगा, और जो नया रेशियो आएगा वो आ जाएगा पाँच इस टू सात का। तो ये हमारा नया रेशियो आ गया पानी और दूध का। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, the ratio of milk and water in a mixture is two is to three, यानी कि दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात तीन में दिया गया है। If x litre of milk is added to the mixture, x litre उसमें मिल्क मिलाया जाता है तो रेशियो फोर इज टू थ्री हो जाता है, and twenty one litre of water is added to the mixture then the ratio become three is to four. यानी कि इसमें पहले मिल्क मिलाया तो रेशियो कुछ और हो गया, फिर इसमें पानी मिलाया तो रेशियो कुछ और हो गया। तो इसको हम कैसे स्टार्ट करेंगे, find the value of x. हमें जो दिया गया है मिल्क और वाटर का रेशियो दिया गया है, इसको स्टार्ट करते हैं। मिल्क और हमारा हो गया वाटर, ये दिया हुआ है दो अनुपात तीन में। इसमें फिर आप x लीटर मिल्क मिलाएंगे, यहाँ पर आपने ए प्लस का x लीटर मिल्क मिला दिया, तो ये हो गया आपका फोर इज टू थ्री, ये आपका हो गया फोर इज टू थ्री। तो यहाँ पर वैसे तो पानी में कोई छेड़छाड़ नहीं की गई और ये दो से चार हुआ, तो जो चीज़ यहाँ पर आएगी प्लस होने पर वही हमारी x की वैल्यू हो जाएगी। तो उसके बाद हमें दिया गया है इक्कीस लीटर पानी मिलाया गया, यानी कि फिर से हमने इक्कीस लीटर अगर इसमें पानी मिला दिया तो रेशियो हमारा थ्री इज टू फोर हो जाता है।
रेशियो हमारा थ्री इज टू फोर हो गया। तो क्या हम इसको सीधा लिख सकते हैं कि तीन से एक होकर बढ़कर चार हो गया और इक्कीस हो गया एक की वैल्यू, तो यहाँ हमारी दो की वैल्यू बयालीस। नहीं, हमें क्या करना है, पहले यहाँ पर जब दूध में कोई छेड़खानी नहीं की गई तो दूध को बराबर करिए। दूध को बराबर कैसे कर सकते हैं, इन दोनों का जो लीस्ट कॉमन मल्टीपल होगा वो होगा ट्वेल्व। तो इसको ट्वेल्व बनाने के लिए इसको थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको ट्वेल्व बनाने के लिए इसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब इसको हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया हमारा ट्वेल्व इज टू नाइन और ये हमारा हो गया ट्वेल्व इज टू सिक्सटीन। तो ये आपका कितना बढ़ा, ये बढ़ा सात। इस सात की वैल्यू आपको दी हुई है इक्कीस, सात की वैल्यू इक्कीस दी हुई है और एक की वैल्यू आपकी तीन आ गई, एक की वैल्यू आपकी आ गई तीन। तो यहाँ आपकी एक की वैल्यू तीन आ गई। जब आपका ये नौ हो गया और यहाँ पर भी आपकी कोई छेड़खानी नहीं की गई थी तो इसको भी आपको नौ बनाना पड़ेगा। तो तीन तिया नौ हो गया और जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका हो गया छः। तो फिर से जब आपके रेशियो बदल गए तो ये वाला रेशियो और ये वाला रेशियो मैं अब आप लिख देता हूँ। ये रेशियो सिक्स से आपका नाइन हो गया और ये वाला रेशियो आपका ट्वेल्व इज टू नाइन हो गया। तो यहाँ पर आपका दूध समान है और यहाँ पर आपका छह जोड़ा गया है दूध, यहाँ पानी समान है और दूध छह जोड़ा गया। जब एक की वैल्यू तीन है तो हमें छह की निकालनी है, तो छह की वैल्यू हो जाएगी छह इंटू में तीन अट्ठारह, यानी कि जो x की वैल्यू है वो 18 लीटर आ गई। पहले दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात तीन में था, x लीटर हमने दूध मिलाया तो चार अनुपात तीन हो गया। उसके बाद 21 लीटर पानी मिलाया तो रेशियो हो गया रिवर्स थ्री इज टू फोर। तो यहाँ से हमने उसको उल्टा करना सॉल्व करना शुरू किया, पहले इसको 12 बना लिया जिससे कि हमारा ये निकल जाए, ये हमारा सात निकल गया, सात की वैल्यू 21 आई, हमने एक की निकाल ली। अब इस रेशियो पर काम करते हैं। अब इन दोनों को बराबर बनाना था क्योंकि यहाँ पर कोई छेड़खानी नहीं हुई, तो इन दोनों को बराबर बना लिया और यहाँ पर छः जुड़ गया जिससे कि वो छः बारह हो गया। अब एक की वैल्यू जब तीन है तो छः की वैल्यू अट्ठारह हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, a mixture of milk and water measure 75 litre, यानी कि दूध और पानी का एक Mixture 75 लीटर का है। It contains 20 litre water. How many litre of water should be added to it so that there may be 25%, यानी कि हमें जो दिया गया है उसमें 20% पानी है, हमें उस पानी को 25% बनाना है तो उसमें हमें कितना पानी और मिलाना होगा। यानी कि हमें जो दिया हुआ है 20% पानी, यानी कि 20% की वैल्यू है वन बाय फाइव। हमें दिया हुआ है मिल्क और वाटर वन फोर इज टू वन में, फोर इज टू वन में क्यों दिए हुए हैं, क्योंकि टोटल अनुपात टोटल मिश्रण पांच है, एक उसमें पानी है और चार उसमें दूध बचा। ये है पिछहत्तर लीटर का, पिछहत्तर लीटर का है तो हमारे पास जो बचेगा पांच की वैल्यू पिछहत्तर है तो एक की वैल्यू पंद्रह आ गई, तो यानी कि पंद्रह चौके साठ और पंद्रह एकम पंद्रह। हमें इसे जो बनाना है, हमें बनाना है इसमें पच्चीस लीटर पानी होना चाहिए। पच्चीस लीटर पानी का मतलब जब इसको पच्चीस लीटर करेंगे तो ये वन बाय फोर हो जाएगा, यानी कि टोटल चार है, तो तीन हमारा दूध हो गया और एक हमारा पानी हो गया। लेकिन अब यहाँ पर पानी समान है, लेकिन हमें क्या करना है, हमें दूध को समान बनाना है। तो दूध समान बनाने के लिए इसको कर दिया तीन से मल्टीप्लाई, इसको कर दिया चार से मल्टीप्लाई। तो जो आपका नए रेशियो आ जाएंगे, नए रेशियो आपके क्या आएंगे, बारह और तीन पंद्रह, ये हो जाएगा आपका बारह, ये हो जाएगा आपका बारह और ये हो जाएगा आपका चार। तो अब दूध आपके समान हो गए यहाँ पर। अब आपको बताना पानी कितना मिलाएगा, पानी मिलाया गया प्लस का वन। तो सिर्फ हमें इस वन की वैल्यू निकालनी है। वन की वैल्यू निकालने के लिए बारह और तीन पंद्रह जो हमारा पहला मिश्रण है, मिश्रण में हमें दिया हुआ है पिछहत्तर लीटर, मिश्रण हमारा पिछहत्तर लीटर है, तो एक की वैल्यू आ गई आपकी पंद्रह पाँच। तो जब आपकी एक की वैल्यू पाँच आ गई तो यानी कि आपने पाँच लीटर उसमें मिलाया होगा पानी, जिससे कि वो बीस परसेंट से बढ़कर पच्चीस परसेंट हो गया। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बहुत आसानी से किए जा सकते हैं। आपको बस क्या करना था, आपको दूध समान करना था, क्योंकि आपके दूध में कोई छेड़खानी नहीं की गई। और ये मैंने फिर चार इस टू पाँच या चार इस टू एक के अनुपात में ना लेकर जो नए रेशियो बने हैं बारह इस टू तीन के अनुपात में लेकर इस मिश्रण को बनाया, जिससे कि हमारा ये पांच लीटर आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, if two K G of metal of which one by three is zinc and rest is copper be mixed with 3 kg of metal of which 1 by 4 is zinc and the rest is copper, what is the ratio of zinc to copper in the mixture? तो आपसे क्या कहा गया है, वन बाय थ्री जिंक है और रेस्ट कॉपर है, यानी कि आपने मान लिया जिंक और कॉपर है। तो पहले में जो दिया गया है एक जिंक है और बचा हुआ दो कॉपर हो गया, तो ये हो गया आपका वन इज टू टू और ये टोटल आपका कितना हो गया तीन। उसके बाद आपको क्या दिया है, दूसरा दिया गया तीन के जी लेना है, जिसमें एक तो आपका जिंक है और आपका बचा हुआ तीन हो गया कॉपर। तो आपको पहले वाले का दो केजी लेना है, दूसरे वाले का तीन केजी लेना है, लेकिन उससे पहले आपको इनको बराबर करना पड़ेगा। तो जब आपने इसको चार से मल्टीप्लाई किया, इसको तीन से मल्टीप्लाई किया, तो अब ये भी बारह है, अब ये भी बारह है, अब इनके रेशियो हो गए बराबर। तो जब इनकी क्वांटिटी आपने बराबर ले ली, उसके बाद अब आपको करना है इनको दो केजी आपने पहले वाले का लिया और तीन केजी आपने दूसरे वाले का लिया। अब बचा ये, अगर ये ऊपर नीचे दोनों में से कोई कटता तो यहाँ पर काट देते, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं कटेगा। तो चार दूनी आठ, अब आठ की मल्टीप्लाई इसमें करी तो आठ ये आ गया, और आठ की मल्टीप्लाई इसमें करी तो सोलह ये आ गया। तो ये हो गया आपके आठ और सोलह के अनुपात में। अब तीन तिया नौ, नौ की इसमें करी तो नौ ये आ गया, और नौ की इसमें करी तो सत्ताईस ये आ गया। सात छः तेरह, दो एक तीन और एक चार, और नौ आठ सत्रह। तो फाइनली जो आपका रेशियो आ जाएगा जिंक और कॉपर का, ये जिंक है और ये कॉपर है, तो फाइनली आपका जिंक और कॉपर का रेशियो सत्रह इस टू तैतालीस आ जाएगा। जब एक जिंक था दो कॉपर थे, और एक जिंक था तीन कॉपर थे, तो हमने पहले कर लिया इसको बराबर। इनको पहले करना होता है बराबर। कभी भी आप क्वेश्चन ऐसे करेंगे तो पहले इनको बराबर किया, इसको भी बारह बनाया, इसको भी बारह बनाया। उसके बाद अब आपसे जो दिया गया था कि दो केजी पहले वाले का लेना है और तीन केजी दूसरे वाले का, तो ऐसे लेते हुए अब आपको हमेशा जो मल्टीप्लाई करनी है इन वालों को छोड़कर बाद वालों की करनी है। अब चार इंटू दो आठ हो गया, तीन इंटू तीन नौ हो गया। अब नौ की इससे कर दी, नौ की इससे कर दी तो ये आ गया, आठ की इससे कर दी, आठ की इससे कर दी तो ये आ गया। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन किए जाते हैं और ऐसे ही आपको ये क्वेश्चन करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर 50 gram of an alloy of gold and silver contain 80% gold by weight, यानी कि उसमें 80% गोल्ड है तो बचा हुआ उसमें सिल्वर होगा। Find the quantity of gold that is mixed, that is to be mixed up with this alloy so that it may contains 95% gold. तो पहले हम क्वांटिटी को साइड में रखते हुए पहले हम इनके रेशियो निकाल लेते हैं। आपको रेशियो दिया हुआ है सिल्वर का और गोल्ड का। तो पहले में जो गोल्ड दिया गया है वो दिया गया है 80%। 80% इक्वल्स टू कितना होता है हमारा फोर बाय फाइव, यानी कि चार हमारा गोल्ड है और एक हमारा सिल्वर है। सेकेंड कंडीशन में हमें जो बनाना है वो 95% गोल्ड बनाना है, यानी कि जब हम 95 को रेशियो में बनाएंगे तो 95 बाय का 100, 5 से ये 20 बार जाएगा और 5 से ये 19 बार जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपका गोल्ड कितना हो गया 19 और आपका सिल्वर हो गया 1। तो बहुत आसानी से ये क्वेश्चन अब हो सकता है, क्योंकि सिल्वर पहले भी एक था, सिल्वर अब भी एक है, हमें सिर्फ गोल्ड मिलाना है और इसमें गोल्ड ही बढ़ा हुआ है। तो 4 से जब 19 हुआ तो 15 जुड़ा, तो अब हमें इस 15 की वैल्यू को निकालना है। 4 और एक 5, पहला वाला जो हमें अलॉय दिया गया है वो 5 की वैल्यू हमें दी हुई है 50, तो एक की वैल्यू आपकी आ गई दस, तो जब दस आपकी एक की वैल्यू दस है तो पंद्रह की वैल्यू आपकी हो जाएगी दस से जब इसको मल्टीप्लाई कर दिया डेढ़ सौ ग्राम, यानी कि जब हमारा गोल्ड पचास ग्राम में अस्सी परसेंट था और उसको हमें उन पचानवे परसेंट बनाना है तो डेढ़ सौ ग्राम गोल्ड उसमें और जोड़ना पड़ेगा। तो ये रेशियो से क्वेश्चन को करने के तरीके हैं। सिल्वर में कोई छेड़खानी नहीं हुई थी तो सिल्वर को ऐसे ही रहने दिया। गोल्ड चार से उन्नीस हुआ यानी कि पंद्रह बढ़ा। चार और एक पांच, पांच की वैल्यू हमें पचास दी हुई थी क्योंकि पहला अलॉय हमें पचास ग्राम दिया हुआ था, पंद्रह की वैल्यू हमें निकालनी है तो इस तरीके से वैल्यू हमने निकाल दी। तो अब आप देख रहे होंगे कि मैंने परसेंटेज चैप्टर को इतना पहले क्यों करा दिया, क्योंकि परसेंटेज हर चैप्टर में पूछा जा सकता है। परसेंटेज के फ्रैक्शन वैल्यू आपको ज्यादातर याद होने चाहिए, वो कहीं भी किसी भी चैप्टर में परसेंटेज आ सकता है, इसीलिए मैंने आपको परसेंटेज पहले कराया। तो अगर आपने परसेंटेज के मेरे वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाकर उनको देखिए और सीखिए परसेंटेज को बेसिक से बिल्कुल, और फिर आगे आने वाले आपको मिक्सचर्स के लेक्चर में बहुत आसानी होने वाली है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, there is milk and water in a certain ratio in a vessel, यानी कि मिल्क और वाटर का कुछ रेशियो दिया गया है। मान लीजिए एम और डब्ल्यू ही आपका मिल्क और वाटर का रेशियो दिया हुआ है। उसमें जब आप if we took out 25 litre then the ratio become four is to five. तो अगर हमने 25 लीटर पानी निकाल दिया, मान लीजिए यहां से 25 लीटर पानी माइनस कर दिया, तो हमारा जो रेशियो बन जाएगा फोर इज टू फाइव का बन जाएगा। अब ये हमारा रेशियो कितना हो गया, रेशियो हो गया फोर इज टू फाइव का, यानी कि अगर 25 लीटर जोड़ दें तो वही रेशियो आ जाएगा जो पहले था। उसके बाद then 39 litre milk is taken out, अब यहां से 39 लीटर मिल्क भी निकाल दिया, तो उसके बाद क्या हुआ है, अब then the ratio become three is to seven, तो अब रेशियो हो गया थ्री इज टू सेवन का। तो हमसे क्या पूछा गया, हमसे पूछा गया find the initial quantity of water. हमसे पूछा गया है यहां पर जब इसको 25 को जोड़ेंगे तो यहाँ पानी कितना आना चाहिए। तो इस क्वेश्चन को हम नीचे से करना शुरू करते हैं। नीचे से करना शुरू कैसे करते हैं, अब यहां पर आपने दूध को निकाला है, पानी आपने छेड़ा नहीं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पानी को बराबर करिए। पानी बराबर कैसे होगा, इसको करा सात से मल्टीप्लाई, इसको करा पांच से मल्टीप्लाई, तो अब पानी यहां पर पैंतीस हो गया, यहां पर पैंतीस हो गया, तो आपके जो नए रेशियो आ जाएंगे, नए रेशियो पांच तिया पंद्रह, रेशियो पैंतीस, सात चौक अट्ठाईस, रेशियो पैंतीस। पानी की कंडीशन आपकी खत्म हो गई क्योंकि पानी आपने कर दिया बराबर। तो यहां पर ये कितना घटा है, ये घटा है यहां पर तेरह, उस तेरह की वैल्यू आपको दी हुई है माइनस का उनतालीस। माइनस क्यों? क्योंकि घटाया गया है। तो तेरह की वैल्यू जब उनतालीस है तो आपकी एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एक की वैल्यू आपको तीन आ जाएगी और तीन की वैल्यू, तीन की मल्टीप्लाई जब आप इसमें करेंगे तो आपका पानी आ जाएगा, पानी यहाँ वाला आ गया, पानी आ गया आपका एक सौ पाँच, पानी आपका एक सौ पाँच हो गया और अट्ठाईस दिया चौरासी। तो ये आपका दूध और पानी का अनुपात यहाँ वाला आपका निकल गया। अब आपको क्या बताना है कि आपके पास पानी कितना था इनिशियली। इनिशियल पानी के लिए आपको इसमें 25 जोड़ना पड़ेगा। तो जब आपने इसमें 25 को जोड़ दिया तो आपका आ जाएगा कितना, ये 130। यानी कि आपके पास चौरासी दूध था पहले और 130 पानी था। आपने उसमें से 25 पानी निकाल दिया तो 105 बचा। फिर उसमें से आपने उनतालीस भी दूध निकाल दिया तो आपका ये आ गया रेशियो। तो इस तरीके से नीचे से इस क्वेश्चन को करना शुरू करते हैं और ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपली आपके आसानी से निकल जाते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, the ratio of milk and water in two vessels are five is to seven and seven is to nine. दो बर्तनों में हमें पानी और दूध का अनुपात पांच अनुपात सात और सात अनुपात नौ दिया गया है। The capacity of both the vessels are in the ratio one is to two, यानी कि पहले की कैपेसिटी एक है, दूसरे की उससे डबल यानी कि दो है। Both are poured in a third vessel, then find the ratio of water and milk in the third ratio third vessel. तो हमें क्या बताना है, पहले हमें जो दिया हुआ है उसको लिख लेते हैं। हमें दिया गया है मिल्क और वाटर का रेशियो दो बर्तन में, बर्तन मान लिया हमने ये ए है ये बी है, तो हमें पहले में दिया गया पांच अनुपात सात, दूसरे में सात अनुपात नौ, तो ये हमारा कितना हो गया नौ सात सोलह और ये हो गया हमारा सात पांच बारह। तो सबसे पहली कंडीशन हमें क्या होती है, अब हम इनको बनाएंगे बराबर। बराबर बनाने के बाद बराबर कैसे बनाएंगे, अब बारह चौक के अड़तालीस होते हैं, सोलह तिया अड़तालीस होते हैं, तो इसको हमने पहले कर दिया चार से मल्टीप्लाई, इसको कर दिया तीन से मल्टीप्लाई, तो ये हमारे अब हो गए बराबर। ये दोनों क्वांटिटी अब हमारी बराबर हो गई। उसके बाद हमें क्या करना है, जो इसमें दिया गया है, इसमें दिया गया है पहले की कैपेसिटी एक है, दूसरे की दो है। उसके बाद हम करेंगे इसको एक से मल्टीप्लाई, इसको करेंगे दो से मल्टीप्लाई, तो अब बचे हमारे पास थ्री इंटू टू और फोर इंटू वन। अगर ऊपर नीचे कुछ कट रहा होता है क्वेश्चन में तो हम काट देते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं कट रहा। तो अब हमें क्या करना है, चार इंटू एक चार, तो सीधा सीधा चार की इससे मल्टीप्लाई करनी है, तो चार पंजे आपका हो जाएगा बीस, रेशियो चार सत्ते अट्ठाईस। अब हमारे पहले रेशियो आ गए ये बीस और अट्ठाईस यानी कि अड़तालीस हो गया। उसके बाद हमें दिया गया थ्री इंटू टू, तो ये हमारा कितना हो जाएगा छह सत्ते बयालीस, और ये हमारा हो गया छह निम्मा चौवन। तो ये जब हम जोड़ेंगे तो चार और दो छह, पांच और चार नौ, ये हमारा अड़तालीस है और ये हमारा छियानवे है। तो क्या आपकी क्वेश्चन की कंडीशन फॉलो हुई? पहले की क्वांटिटी एक है, दूसरे की दो है, यानी कि ये इसका डबल है। ये हमारी कंडीशंस हो गई फॉलो। अब हमें क्या करना है, आठ और चार बारह, चार पांच और दो सात और एक आठ, एट्टी टू, दो और ये आ गया छह। अब इनको काट लेना है तो ये आपका कटेगा फोर वन और ये आपका कटेगा थ्री वन। तो जो हमारे पास सी आ गया, हमारा जो नया वेसल है सी, उसमें मिल्क और पानी दूध का अनुपात thirty one is to forty one आ जाएगा। तो ये हमारा finally thirty one is to forty one milk और वाटर का रेशियो आ गया। लेकिन क्वेश्चन में आपसे पूछा है वाटर और मिल्क का, तो आप इस रेशियो को कर देंगे रिवर्स, तो आपका आंसर जो दिया गया है वो हो जाएगा forty one is to thirty one. तो ये आपका हो जाएगा answer forty one is to thirty one. आपसे मिल्क और वाटर और मिल्क का पूछा था, आपने निकाल दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, A and B are two alloys of gold and copper prepared by mixing metals in the ratio five is to three and five is to eleven. दो आपके पास अलॉय हैं जिसमें आपने गोल्ड और कॉपर को मिलाया, जिसमें पहला का अनुपात पांच इस टू तीन है और दूसरे का पांच इस टू ग्यारह है। अब equal quantities of these alloy are melted to form a third alloy C, यानी कि जब इनकी दोनों की इक्वल क्वांटिटीज लेते हैं तो हमें एक मेल्ट करने के बाद एक सी अलॉय मिलता है। सी में हमें गोल्ड और कॉपर का रेशियो बताना है, तो हम स्टार्ट कैसे करेंगे, हमारे पास है पहला गोल्ड और कॉपर का रेशियो, पहले अलॉय में जो दिया हुआ है पांच अनुपात तीन में दिया गया है, तो ये हो गया पांच अनुपात तीन और इसकी वैल्यू हो गई आठ, प्लस कर दिया दोनों को तो आठ। दूसरे में जो आपको दिया गया पांच अनुपात ग्यारह और ये हो गया आपका ग्यारह पांच सोलह। तो क्या इन दोनों की क्वांटिटी अभी बराबर है? नहीं, इन दोनों की क्वांटिटी बराबर करने के लिए आपको सिंपली बस इसको दो से मल्टीप्लाई करना है। तो अब आपका ये भी सोलह हो गया, ये भी सोलह हो गया। तो नए में जब रेशियो ढूंढेंगे तो पांच की दो से मल्टीप्लाई करी, ये हो गया आपका दस और ये हो गया आपका छह, तो ये भी आपका सोलह हो गया, ये हो गया आपका पांच और ये आपका हो गया ग्यारह, तो ये भी आपका सोलह हो गया। तो क्या अब आपकी क्वांटिटी दोनों बराबर है? हाँ, अब आपकी दोनों क्वांटिटी बराबर है। तो अब आपको सिर्फ आपको ये जोड़कर, ये क्योंकि आपका हो गया कॉपर, ये हो गया गोल्ड, तो ये हो जाएगा आपका पंद्रह और ये आपका हो जाएगा सत्रह। तो फाइनल में जो आपका गोल्ड और कॉपर का रेशियो होगा वो फिफ्टीन इज टू सेवनटीन हो जाएगा। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन किए जाते हैं। इसमें क्वांटिटी एक सी दी गई थी, तो एक बनाने के लिए इसको हमने दो से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये दस और छह के अनुपात में है और ये पांच और ग्यारह के अनुपात में है। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से आसानी से, बहुत ही आसानी से ये क्वेश्चन किए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, the ratio of milk and water in two vessels four is to five and six is to seven. The capacity of both vessels are in the ratio three is to two. If the whole quantity of the first vessel and half quantity of the second vessel are poured into a third vessel, find the ratio of milk and water in the third vessel. तो सिंपल जिस तरीके से हमने शुरू के क्वेश्चंस किए हैं इस तरीके से यही क्वेश्चन करने हैं। तो आपको दिया गया है मिल्क और वाटर का रेशियो, तो आपको मिल्क और वाटर का रेशियो दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है आपको? पहले में दिया गया है फोर इज टू फाइव, दूसरे में दिया गया है सिक्स इज टू सेवन। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये है चार और पांच नौ और ये है छह और सात तेरह। अब पहले आप इनको बनाएंगे बराबर। आपको बराबर बनाने के लिए इसको करना होगा तेरह से मल्टीप्लाई, इसको करना होगा नौ से मल्टीप्लाई। अब हो गए आपके ये बराबर। उसके बाद जो दिया गया है कैपेसिटी दी गई है थ्री इज टू टू में, यानी कि इसका तीन लेना है, इसका दो लेना है, ये तीन है और ये दो है। उसके बाद जो दिया गया है पहले की क्वांटिटी तो पूरी लेनी है लेकिन दूसरे की लेनी है आधी, यानी कि इसको फिर से वन बाय टू से मल्टीप्लाई कर दिया। तो अब आपको सिर्फ मल्टीप्लीकेशन करना है और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। दो से आपने ये दो काट दिया तो सिर्फ ये आपके पास नौ बचा और यहाँ तेरह और तीन बचा। तेरह तिया उनतालीस, तो उनतालीस को जब हम चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, चालीस को आपने चार से मल्टीप्लाई किया तो चार चौक सोलह और अब उसके बाद आपका आ गया एक सौ छप्पन। फिर आप उनतालीस को पांच से मल्टीप्लाई करेंगे, चालीस को आपने पांच से मल्टीप्लाई किया, चार पंजे बीस और माइनस पांच आपका आ जाएगा वन नाइन्टी फाइव। तो ये आपका आ गया पहला मल्टीप्लीकेशन का रेशियो। दूसरा आपके पास बचा ये नौ, तो नौ छिक चौवन और ये हो गया आपके पास नौ सत्ते तिरसठ, पांच तीन आठ, नौ छः पंद्रह, दो सौ अट्ठावन, छः चार दस, पाँच पाँच दस और एक ग्यारह, दो सौ दस। अब आपको देखना है कि क्या ये कट रहा है, हाँ ये कट रहे हैं दोनों तीन से, तो तीन से ये सत्तर बार गया, तीन से ये तीन अट्ठे चौबीस और तो उसके बाद तीन छिंग अट्ठारह। अब ये कटेंगे पैंतीस दो से और ये तैतालीस, तो आपका जो तो अब आपका फाइनल रेशियो पैंतीस इंटू तैतालीस आ गया, जो कि हमारा मिल्क और वाटर का रेशियो है।
नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, an alloy contains zinc, copper and tin in the ratio two is to three is to one and another contains copper, tin, lead in five is to four is to three. If equal weights of both alloys are melted together to form a third alloy, then find the weight of lead per kg in the alloy. तो हमें जो दिया गया है, पहला अलॉय दिया गया है जिसमें जिंक, कॉपर और टिन है, यानी कि हमारे पास Z, C और T है, जो कि हमारे दो, तीन और एक के अनुपात में है। दूसरा जो हमें दिया गया है कॉपर, टिन और लीड, यानी कि कॉपर, टिन और लीड, उसमें जो दिया गया five is to four is to three के अनुपात में है, five is to four is to three, ये आपके रेशियो में दिए गए हैं। तो जब आप इनको जोड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे, छह, इनको जोड़ेंगे तो पाँच चार नौ तीन बारह। लेकिन सबसे पहले आपको इनको लेनी है इक्वल क्वांटिटीज, तो इसको जब आप दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बारह हो जाएगा। सारे रेशियो को आपने दो से मल्टीप्लाई किया, चार, छः और दो। अब आपको एक किलो में बताना है कि लेड कितना होगा। तो जब आपने इसको भी बारह लिया, इसको भी बारह लिया, लेड आपके पास तीन है, तो यहां पर कितना हो जाएगा, तीन बारह प्लस बारह इक्वल्स टू एक तीन बटे चौबीस, ये कट जाएगा आठ बार, तो आपका वन बाय एट के जी आ जाएगा एक किलो में लेड। जब आपने दोनों की इक्वल क्वांटिटीज को लेकर मिक्स किया तो आपने एक केजी में वन बाय एट लेड पाया है। तो इस तरीके से क्वेश्चन रेशियो को बराबर करना है। ये बारह है तो इसको भी बारह बनाना है, क्योंकि इसमें कहा भी आपको इक्वल क्वांटिटीज है। तो पहले आपने इसको बारह बना लिया, उसके बाद जब इक्वल क्वांटिटीज का है तो आपके ये दोनों ही पहले से बारह है, तो आपने बारह लेकर बारह इसका लिया, बारह इसका लिया, जो चौबीस हो गया। इसमें आपने रेशियो में कोई चेंज नहीं किया और लेड आपका तीन दिया गया तो लेड आपने तीन ले लिया, तो आपका लेड पर केजी वन बाई एट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, the proportion of acid and water in three samples is two is to one, three is to two and five is to three. यानी कि हमें तीन सैंपल दिए गए हैं जिसमें एसिड और पानी का अनुपात दो अनुपात एक, तीन अनुपात दो, पांच अनुपात तीन है। A mixture containing equal quantities of all three samples is made. तीनों की इक्वल क्वांटिटी को लेने के बाद एक Mixture बनाया जाता है। Find the ratio of water and acid in the mixture. तो हमें जो दिया गया है एसिड और पानी का अनुपात दिया गया है, एसिड ले लिया और पानी ले लिया। आपके पास मान लीजिए सैंपल रेशियो में जो दिए गए हैं दो अनुपात एक, उसके बाद तीन अनुपात दो, उसके बाद पाँच अनुपात तीन। तो ये आपके सैंपल दिए हुए हैं। अब आपको क्या करना है, ये आपका तीन है, ये आपका पाँच है और ये आपका आठ है। तो जब आपका ये तीन, पाँच और आठ है और आपको सबसे पहले इनको करना है बराबर, तो बराबर करने के लिए इनका एलसीएम जो निकलेगा पाँच या पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, क्योंकि ये भी प्राइम है, ये भी प्राइम है और इन दोनों का मल्टीपल इसमें नहीं है, तो 120 हो जाएगा। तो इसको आपको करना पड़ेगा 40 से मल्टीप्लाई, इसको आपको करना पड़ेगा 120 यानी कि 24 से मल्टीप्लाई, इसको आपको करना पड़ेगा 15 से मल्टीप्लाई। अब ये सभी हो गए बराबर, क्योंकि ये भी 120 हो गया, ये भी 120 हो गया, ये भी 120। अब जो करना है आपको इनकी मल्टीप्लाई, जो ये आपके इधर मल्टीप्लाई करते हैं हम, वही इधर मल्टीप्लाई करने होते हैं। तो आपका जो कितना हो जाएगा, चालीस दूनी अस्सी, तो ये आपका हो गया अस्सी, ये आपका हो गया अस्सी और ये आपका कितना हो जाएगा चालीस। ये फिर से आपके एसिड और वाटर का ही रेशियो है, लेकिन अब तीनों क्वांटिटीज बराबर हो गई, तो ये अस्सी और चालीस हो गया, चौबीस तिया बहत्तर और चौबीस दूनी अड़तालीस, ये सेकंड में हो गया, ये भी 120 है, पंद्रह पंजे पिछहत्तर और पंद्रह तिया पैंतालीस, ये भी 120 है। आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ये भी 120 होगा, ये भी 120 होगा, ये भी 120 होगा। अब आपको फाइनली इसको और इस, इन तीनों को जोड़ना है, आठ और पांच तेरह, चार चार आठ चार बारह और एक तेरह, पांच और दो सात और सात और सात चौदह, चौदह और आठ बाईस, तो ये आपका आ गया टू टू सेवन। अब आप देख लीजिए क्या ये किसी से कट रहे हैं, तो ये किसी से भी नहीं कटेंगे, तो ये आपका हो जाएगा एसिड और वाटर का रेशियो। और आपसे जो पूछा गया है, आपसे पूछा गया है वाटर और एसिड का रेशियो, तो वाटर और एसिड का रेशियो आपका इसका रिवर्स हो जाएगा, आपको करना पड़ेगा one thirty three ratio two twenty seven. तो आपका ये आंसर आ गया रेशियो का। तो ये थे तीन सैंपल वाले क्वेश्चन। तीन सैंपल वाले में भी हमने सभी को बराबर कर लिया। अगर इसमें दिया गया होता कि पहले की इतनी क्वांटिटी लेनी है, दूसरे की इतनी क्वांटिटी लेनी है, तो आप मल्टीपल में उसको मल्टीप्लाई कर देते, और फिर अगर ऊपर नीचे कुछ कट रहा होता तो आप काट देते। यहाँ भी आप देखेंगे ये 40 है, ये 24 है, ये 15 है, तो ये आपस में कहीं भी नहीं कटेंगे, तो इसलिए आपको डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर कर ये रेशियो निकालना था और आपका क्वेश्चन ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर, the ratio of milk and water in three vessel are three is to one, four is to three and five is to three. The ratio of capacity of all the vessel are 6 4 3, यानी कि पहला 6 के में है, दूसरा 4 है, तीसरा थर्ड 3 है। All are poured into a fourth vessel, then the find the ratio of milk and water in the fourth vessel. तो उसी तरीके से ये क्वेश्चन करना है, बस इसमें आपको क्वांटिटी दे, दे दी गई है। तो क्वांटिटी कैसे निकालनी है आपको, मिल्क और पानी। तो पहले आपको जो दिया गया है तीन अनुपात एक चार अनुपात तीन और आपको दिया गया है पांच अनुपात दो। तो ये आपके हो गए तीनों सैंपल जो आपको दिए गए हैं। तो अब आपने इसको लिख लिया सात, दोनों को जोड़ने के बाद इसको लिख लिया सात, दोनों को जोड़ने के बाद इसको लिख दिया चार। सबसे पहले आपको बाकी चीजें छोड़ने छोड़ बाकी चीजें छोड़कर इनको बराबर करना है। इनको बराबर आप कैसे करेंगे, इसको सात से मल्टीप्लाई, इसको चार से मल्टीप्लाई, इसको चार से मल्टीप्लाई। तो अब ये भी अट्ठाईस है, ये भी अट्ठाईस है, ये भी अट्ठाईस है। उसके बाद जो आपकी दूसरी कंडीशन है, रेशियो ऑफ कैपेसिटी दी हुई है, तो पहला आपका छह है, दूसरा आपका चार है, तीसरा आपका तीन है। तो अब आपके पास आ गए ये। अब आप देखेंगे कि इनमें भी कोई नहीं कट रहा, तो आपको सीधे सीधे इन मल्टीपल्स को यहां पर मल्टीप्लाई करना है और आपका आंसर डायरेक्ट आ जाएगा। तो जब आप सात छह बयालीस, बयालीस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन दूनी छह और तीन चौक बारह, तो आपका आ गया एक सौ छब्बीस। बयालीस को आप ऐसे ही लिख देंगे, एक से जब मल्टीप्लाई किया, चार चौक सोलह, चार सोलह को चार से मल्टीप्लाई किया तो चौसठ, और चार को सोलह को तीन से किया तो सोलह तिया अड़तालीस। तो ये आपके नए रेशियो बनकर आ रहे हैं जो कि आपके कंप्लीट है। ये भी आप, ये आपके सभी बराबर होंगे। तो ये कितना है आपका छह दो आठ, नहीं आपके बराबर नहीं होंगे क्योंकि आपकी क्वांटिटीज जो है वो अलग अलग दी गई हैं। अब आपको करना है चार तिया बारह पंजे साठ और चार तिया बारह दूनी चौबीस। अब अगर आप इन दोनों को जोड़ते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं और इन दोनों को जोड़ते हैं तो आपका रेशियो क्या आने वाला है, आपका रेशियो सिक्स फोर थ्री। क्योंकि आपकी जो क्वांटिटीज थी वो सिक्स फोर थ्री के अनुपात में थी, तो आप इसको जोड़िए, इसको जोड़िए और इसको जोड़िए, आपका यही रेशियो आएगा। तो हमारा आंसर वेरीफाई निकलेगा फिर। तो अब ये कितना हो गया, आठ और दो दस, चार चौदह, चार चार आठ और तीन ग्यारह, छह और चार दस, छह छह बारह और तीन पंद्रह, और ये आ गया आपका ढाई सौ। इसको काट दिया दो से तो एक सौ पच्चीस, इसको काट दिया दो से तो फिफ्टी सेवन। तो अब आगे ये किसी से नहीं कटेंगे क्योंकि ये उन्नीस का मल्टीपल है और ये एक बार ही उन्नीस से जाएगा, मतलब तीन बार जाता है, तो आपका जो मिल्क और पानी का अनुपात हो जाएगा वो एक सौ पच्चीस और सत्तावन हो जाएगा। तो हमसे जो पूछा गया था, हमसे पूछा गया मिल्क और वाटर का रेशियो जो कि आपका एक सौ पच्चीस से सत्तावन है। तो इस तरीके से जब ये तीन सैंपल वाले क्वेश्चन आ जाते हैं तो फिर से आपको वही करना होता है जो दो सैंपल वाले में कर रहे थे। सबसे पहले आपको इनको बराबर बनाना होता है, फिर जो नेक्स्ट कंडीशंस दी हुई होती हैं, जैसे ये छह के छह लेना था, ये चार लेना था, ये तीन लेना था, उसको मल्टीप्लाई करते हुए सिंपली आपको ये सॉल्व करना है। बस आपकी कैलकुलेशन करेक्ट होनी चाहिए, इसलिए आपको अपनी कैलकुलेशन का ध्यान रखना है। तो आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ रहा है। क्वेश्चन काफी बड़ा है, Three vessels whose capacity are three is to two is to one are completely filled with milk mixed with water. तो यानी कि मिल्क और पानी का उसमें मिश्रण है। The ratio of milk and water in the mixture of vessel are five is to two, four is to one, four is to one. Taking one third of first, one by two of second and one by seven of third mixture, a new mixture kept in a new vessel is prepared. Find the percentage of water in the new mixture. तो क्वेश्चन सिर्फ देखने में बड़ा है, करने में बहुत आसान है। तो क्वेश्चन को करना कैसे है, वन बाय वन आपको कंडीशन फॉलो करानी है और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले आपको लेना है मिल्क और वाटर के रेशियोज। तो वो मिल्क और वाटर के रेशियो है five is to two, four is to one and four is to one. ये हो गया आपका पांच, ये हो गया आपका पांच और ये हो गया आपका सात। सेकेंड स्टेप आपको करना है इनको बराबर। तो जब आप इसको पांच से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको सात से मल्टीप्लाई करेंगे और इसको सात से मल्टीप्लाई करेंगे, अब ये सभी हो जाएंगे आपके पैंतीस। थर्ड स्टेप आपको दी गई है इनकी कैपेसिटीज three is to two is to one में, ये थ्री दिया गया है, ये टू दिया गया है और ये वन दिया गया है। नाउ लास्ट स्टेप हमारा क्या होगा, इसमें जो दिया गया है one by third of first, इसका वन बाय थर्ड, इसका one by seven second, one by two और इसका वन बाय सेवन। तो रेशियो से आपका सारा काम खत्म हो गया। अब आपका जो लास्ट स्टेप बचता है वो बचता है कैलकुलेशन का। तीन से इसको काट दिया, दो से इसको काट दिया, सात से इसको काट दिया। ध्यान रखना है जो आप बराबर जहां से मल्टीप्लाई करना शुरू करते हैं सिर्फ वही काट सकते हैं, ये नहीं आपने स्टार्टिंग वाले भी काट दिए। तो ये आपने काट दिया, यहां पर सिंपल वन बचा, यहां पर सेवन बचा और यहां पर फाइव बचा। नेक्स्ट स्टेप आपका क्या होगा, सिंपली आपको मल्टीप्लाई करना है। पांच पंजे पच्चीस, पांच दूनी दस, सात चौके अट्ठाईस, सात एकम सात, एक की मल्टीप्लाई चार और एक में करनी है तो ये सिंपल यही आएगा। टेन सेवन वन एटीन, आठ पांच तेरह और चार सत्रह, दो दो चार और एक पांच, fifty seven is to fifty seven is to eighteen. अब आपका ये आ गया मिल्क और वाटर का रेशियो। आपको बताना फाइनल Mixture में आपका पानी का परसेंटेज क्या है। तो आपका जो पानी है वो अट्ठारह है, अट्ठारह आपका पानी है, Mixture आपका कितना है, आठ सात पंद्रह, पाँच छः एक सात, Mixture आपका पिछहत्तर है। तो पिछहत्तर में अट्ठारह कितना परसेंट होगा, ये आपका हो गया परसेंटेज। तो पिछहत्तर को जब इससे काटेंगे पच्चीस से तीन बार, पच्चीस से चार बार, तो ये आपका हो जाएगा तीन से छह बार गया और ये आपका आ गया चौबीस परसेंट। यानी कि आपका जो मिक्स पानी का परसेंटेज होगा वो चौबीस परसेंट होगा इस पूरे Mixture में जो आपका बनकर आया। तो ये क्वेश्चन आसानी से इस तरीके से किए जा सकते हैं। आपके पास एक सैंपल हो, आपके पास दो सैंपल हो, आपके पास तीन सैंपल हो, आपके पास चार सैंपल हो, आपको कंडीशन फॉलो करानी है और आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे मिक्सचर्स के कुछ क्वेश्चन। तो आगे आने वाली वीडियो में हम ऐसे ही क्वेश्चंस को करेंगे और धीरे धीरे हमारा Mixture भी खत्म हो जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो अब अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और उनको बताएं यहाँ पर आपको मैथ पढ़ाया जा रहा है। और ये आप खुद देखकर बता सकते हैं कि आपको कितना अच्छा पढ़ाया जा रहा है और फ्री में आपको यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है। यहाँ पर आपको इसका कोई पैसा नहीं देना, आपको अपना यूट्यूब खोलना है, मेरे चैनल को ओपन करना है और आपको सिर्फ ये वीडियोस देखने हैं और अपने मैथ को बेहतर बनाना है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।